नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम लोग जानेंगे कुछ Short tricks, ठीक है, कि ये जो स्क्वायर्स होते हैं बड़े बड़े स्क्वायर्स, इनका कैसे आसानी से केवल दो या तीन सेकंड में हम लोग आंसर दे सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए आप लोग, जैसे पहला क्वेश्चन पूछा है कि भैया 45 का Square बताओ, यानी वर्ग बताओ 45 का क्या होगा, ठीक है। अब देखिएगा दो या तीन सेकंड में, बस दो या तीन बार मैं प्रैक्टिस करवाऊंगा और आपके सामने आंसर होगा। देखिए पहला अंक है हमारे पास फोर, फोर का Square कर दीजिए आप लोग, कितना होगा आपके सामने सिक्सटीन, ठीक है। दूसरा है हमारे पास फाइव, फाइव का Square कर दीजिए आप लोग, कितना होगा फाइव का Square ट्वेंटी फाइव, चार का वर्ग सोलह, पांच का वर्ग पच्चीस, ठीक है। अब दोस्तों ध्यान दीजिए, अब एक स्टेप बस हमें और करनी है। ये एक नंबर, ये दो नंबर, ये तीन नंबर, टोटल हमारे पास तीन नंबर है, चार पांच और दो, इन सबका गुणा कर दो बस आपस में। फोर फाइव जा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू जा फोर्टी, चार पंजे बीस, बीस दूनी चालीस। और ये जो चालीस आया ना चालीस, इसको एक नंबर छोड़ के लिख दो, यहां कुछ नहीं लिखना है। एक नंबर छोड़ के मतलब जीरो यहां, चार यहां, जीरो यहां लिख दो, चार यहां लिख दो, और बस अब कुछ नहीं करना है, प्लस कर दो, आंसर हो गया। देखिए ये पांच ऐसा कैसा उतर जाएगा, दो और जीरो दो हो जाएगा, छह और चार दस, दस का जीरो एक यहाँ आया, एक हासिल गया, एक कैरी गया, एक और एक कितना हो गया दो, ये हो गया हमारा आंसर। तो दोस्तों समझ में आया कितना आसान था ये, ठीक है। चलिए चिंता मत करिए, जिस किसी को समझ में नहीं आया अभी मैं एक एग्जाम्पल और दूंगा और इनके बारे में एक खास बात हमें और जाननी है वो भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। चलिए तो मैं आपके सामने एक एग्जाम्पल और रख रहा हूं, देखिए आप लोग, हाँ वीडियो को पॉज करके आप लोग नोट डाउन कर लें, मैं इसको साफ करके अगला क्वेश्चन रखता हूं। देखिए जैसे हमारे पास एक और क्वेश्चन आया कि भैया आप ये बताइए कि 44 का Square क्या होगा, चौवालीस का वर्ग क्या होगा। कोई दिक्कत नहीं है। देखिए चार, ये जो पहला वाला चार है इसका वर्ग कितना होगा, सोलह होगा, सिक्सटीन, ये लिख दिया हमने ऐसा कैसा सिक्सटीन। एक ये चार है इसका Square भी कितना होगा सिक्सटीन, ये लिख दिया हमने सिक्सटीन ऐसा कैसा। और अब अगला काम क्या करना है आप लोगों को, देखिए फोर फोर जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, चार चौक सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, एक नंबर को छोड़ दो और बत्तीस को लिख दो ऐसे, बस प्लस कर दो, छह ऐसा कैसा, एक और दो तीन, छह और तीन नौ और एक, ये हो गया हमारा आंसर उन्नीस सौ छत्तीस।
समझ में आया दोस्तों कितना आसान है Square निकालना, ठीक है। तो दोस्तों मैं हर, मैं आपकी वीक में टू डेज क्लास लेने वाला हूं जिसमें मैं आपको सारे शॉर्ट ट्रिक यहाँ पे सिखाने वाला हूं। जितने भी Short tricks है, Square रूट कैसे निकालते हैं, क्यूब रूट कैसे निकालते हैं, सभी चीजें बारीक से बारीक जो हमें दिक्कत देती है वो सब सीखने वाले हैं। चलिए अब मैं कुछ और एग्जाम्पल रखता हूं आपके सामने, देखिए। चलिए अब देखिएगा आप लोग, अब एक बात हमें जो ध्यान में रखनी है वो इस क्वेश्चन से, जैसे हमें निकालना है 62 का Square, बासठ का Square हमें निकालना है, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, छह का Square कितना हुआ, छत्तीस हो गया, छत्तीस इस छह का Square. दो का Square कितना होगा, दो का Square कितना होगा, चार होगा, कितना होगा, चार होगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों याद रखना इन दोनों ही जगह हमेशा हमें दो अंक फिट करने हैं। कितने अंक फिट करने हैं, दो अंक, टू डिजिट। अभी तक के जितने भी इससे पहले जो दो क्वेश्चन लिए थे मैंने, उसमें यहां भी दो अंक थे, उसमें यहां भी दो अंक थे। जो दो एग्जाम्पल हम करके आए ना अभी अभी, उनमें दोनों जगह दो दो अंक थे। लेकिन यहाँ गड़बड़ है, टू का Square फोर, ये तो एक ही अंक है, तो आपको दो अंक में कैसे बदलना है, इसके आगे बस एक जीरो लगा दो आप लोग, ये हो गया हमारा दो अंक। क्लियर बात, ठीक है। चलो अब क्या करना है, वही काम, छह दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, तीनों का गुणा करना है लाइन से, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, और इसको छोड़ दो और यहाँ पे ट्वेंटी फोर लिख दो। चार ऐसा कैसा हो गया, ये चार भी ऐसा कैसा हो गया, ये आठ हो गया, ये तीन हो गया, तो तीन हजार आठ सौ चौवालीस हो गया हमारा आंसर, फिनिश। तो दोस्तों आया आप लोगों को समझ में अच्छे से? चलिए तो अब मैं और एक अच्छा एग्जाम्पल लेता हूं, थोड़ा सा बड़ा एक एग्जाम्पल लेता हूं, ठीक है। तो दोस्तों देखिए आप लोग, 91 का Square, इक्यानवे का Varg, ये नौ लिखा हुआ है, नौ का Varg कितना होगा, इक्यासी होगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये एक लिखा होगा, एक का Varg कितना होगा, एक ही होगा, तो ये सिंगल डिजिट आ गया, एक का Varg एक, एक का Square एक, तो हमें इसके पहले क्या लगाना पड़ेगा, जीरो। ठीक, इतनी बात। अब वही काम कर दो वापिस से, इन तीनों का गुणा, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, नौ एकम नौ, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह यहां लिख दो, यहां कुछ नहीं आता है, one eight two eight, eight two eight one हो गया हमारा आंसर। तो दोस्तों कोई भी क्वेश्चन आप लोग ले सकते हैं, बड़ी आसानी से हो जाएगा, ठीक है। एक लास्ट एग्जांपल और देता हूं मैं आप लोगों को, देखिए।
जैसे हमारे पास आया 95 का Square, बिल्कुल नहीं डरना है हमें। देखिए 9 का Square कितना होगा, 81 होगा, 5 का Square कितना होगा, 25 होगा। कोई दिक्कत नहीं है, दो अंक यहाँ पे हैं हमारे पास। चलिए तीनों का गुणा कर दो, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव टू जा नाइन्टी, नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस दूनी नब्बे, नब्बे यहाँ रख दो और यहाँ क्रॉस कर दो, फाइव टू नौ और एक दस, जीरो एक यहाँ है, आठ और एक नौ, नाइन जीरो टू फाइव हो गया हमारा आंसर। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज की शॉर्टकट क्लास में बस इतना ही है हमारे पास। अगली जो शॉर्टकट क्लास पढ़ेंगे, अभी तक हमने टू डिजिट का Square देखा है, अगली शॉर्टकट क्लास में हम थ्री डिजिट का Square निकालना सीखेंगे। ठीक है, तो अगली इंतज-, अगली क्लास हमारी दो या तीन दिन बाद आ जाएगी, जिसमें हम थ्री डिजिट का कैसे Square निकालते हैं वो सीखेंगे, वो भी दो या तीन सेकंड में ही सीखेंगे। ठीक है, चलिए अब दोस्तों अगली बात, अगर आप इनमें से किसी भी चीज़ की तैयारी करते हैं, इनमें से किसी भी चीज़ की तैयारी करते हैं तो आप एक बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म पे हैं। आप लोगों को बिल्कुल बेसिक से मैं पढ़ा रहा हूँ, बिल्कुल जीरो से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, जीरो से लेकर टॉप तक मैं आपको पढ़ाऊंगा। तो दोस्तों अगर आप इनमें से किसी भी चीज़ की तैयारी करते हैं तो हमने एक न्यू बैच लॉन्च किया है, उसे आप जरूर ज्वाइन करें, जिसकी फीस मात्र पाँच सौ रुपये है, मात्र पाँच सौ रुपये फीस है जिसकी, और चार से पाँच महीने में ये सिलेबस हम लोग फिनिश कर देंगे। ठीक है, और दोस्तों हर क्वेश्चन दस से बारह सेकंड के अंदर ही होगा हमारा, इससे ज़्यादा टाइम हम नहीं लेंगे। किसी प्रकार की कोई बकवास नहीं होती हमारी क्लास में, सीधे सीधे बस पढ़ाई को लेके बात की जाती है। ठीक है, तो दोस्तों मात्र पाँच सौ रुपये फीस है और इनमें से किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करते हैं, ठीक है, तो आप बहुत अच्छे प्लेटफॉर्म पर आए हैं। ठीक है, चलिए दोस्तों thank you very much, अगली क्लास में मिलते हैं हम लोग।